तो ये इसको यही होता है, कोई भी चीज़ खींच के रखना पड़ता है, वरना कोई भी चीज़ आए उसे उठा के मुंह में डाले। देखा जाएगा कि पूरा का पूरा कैच होता है या नहीं। और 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 और, और ये देखिए दुर्घटना घट चुकी है तरीके से। और ख़तरा क्या है पता है, ये लीजिए बीज, और इस तरह से बीज को अच्छी तरह से फिल कर दिया जाएगा।
इसका उलट हमारी मिष्टी रानी बहुत सॉफ्ट है, मेरा इस्तेमाल किया और छोड़ दिया।
जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों आज के vlog की शुरुआत हो रही है दो देवियों से। एक देवी हमारी बहना मैडम प्रिया जी और दूसरी देवी ये आपको दिख रही है हमारी शैतान नूरी। और नूरी को घुमाने तो नहीं लेके जा रहे हम लोग, शेड में जा रहे थे और मतलब सुबह वहाँ पे कुछ काम होता है वही करने के लिए जा रहे हैं। मम्मी पापा है नहीं तो नूरी भी हमारे साथ चल रही है और एक्साइटेड बहुत रहती है ये ऐसे कामों में। नूरू है ये, नूरू बस। और ये देखिए दोस्तों हमारी सराउंडिंग, हम इसी सराउंडिंग में रहते हैं और हमारी नूरी है तैयार। और अभी हम लोग जाएंगे शेड की ओर। शेड में थोड़ा बहुत काम है सुबह का। वैसे तो मम्मी पापा कर गए थे, पापा कर गए थे, तो वो उन्हें किसी काम की वजह से जाना पड़ा। तो मैं उधर जा रहा तो प्रिया कहती मैं भी चलती हूँ, और नूरी जी फिर तैयार। और सुबह का वक्त है, आठ बज रहे, धूप पूरी तरह लग चुकी है और चलते हैं शेड की ओर।
कुंडी लगा दा, ये फड़ूंगी दो मिनट।
हमारी नूरी बहुत ही एक्साइटेड रहती है ऐसी चीज़ों के लिए। अच्छा देखिए भगवान की करनी देखिए दोस्तों, एक समय था नूरी यहाँ पे सड़कों पे घूमती थी, धक्के खाती थी लाइक इधर उधर, you know इसका कोई नहीं था। और मतलब ये हमारे लिए एक तरह की किस्मत बन के आई, खुशनसीबी लाई हमारे परिवार के लिए। और बहुत हम लोग अपने आप को किस्मत वाले समझते हैं कि नूरी हमें मिली।
लिया लिया चल नूरू,
और नूरी का नाम फिर नूरी रखा गया। क्यों रखा गया आप पुरानी वीडियोस देखिए, आपको पता चलेगा। सारी कहानी कहानियों से भरपूर है मेरा चैनल, देखिए आपको ज़रूर अच्छी लगेंगी सारी कहानियाँ, हर किसी की कहानी है। की होया ये नूरी ना एक चीज़ है, तंग बहुत करती है। तंग इस तरह से करती है, अभी इसको चलने वलने की जो ना अभी सारी ट्रेनिंग अभी रहती है इसकी। तो ये इसको यही होता है, कोई भी चीज़ खींच के रखना पड़ता है, वरना कोई भी चीज़ आए उसे उठा के मुंह में डाल लेती है। और इस मशीन के बारे में मैंने एक वीडियो में बताया था, पूछा था लोगों ने, जवाब जवाब भी दिया था, सही था ये, मतलब भुट्टा वगैरह अलग करने की मशीन है, ऐसी फसलें वगैरह अलग करने की मशीन है ये। तो अभी चलते हैं शेड की ओर, अंदर देखें क्या क्या काम है अंदर, चलिए।
नूरू अंदर चल,
और ये रहे हमारा जैला, जैला उस्ताद, जैलूस, ओ जैलिया, ये बहुत ख़राब है नहाने में और इस तरह से खुरकाने में, खारिश करने में इसको बहुत मज़ा आता है। बस यही करते रहो सारा सारा दिन, भाई साहब ऐसे ही रहेंगे। और ये रही हमारी शांति, शांति भैंसिया, हमारी भैंसिया है। और ये तो आप जानते हैं कौन है, हमारे सुपरस्टार रॉक स्टार जग्गा, जैक्स, जैक्स था सुपरस्टार। और ये रहे गोलू, गोलू की वीडियो का भाई बहुत ही लोगों में ये है कि लेके आइए लेके आइए, आज इनके बारे में बताएंगे आपको आगे वीडियो में। फ़िलहाल यही सब है हमारे पास, बाकी और भी पशु थे हमने कम कर दिए थे किसी वजह से। चैनल पे आप लोग वीडियोस वो देख सकते हैं। और ये हमारा स्वागत हो चुका है और हो सकता है कुछ ही समय में, आने वाले समय में, आगे आने वाले समय में दो मेहमान और आएंगे हमारे यहाँ, तो आएंगे तो आपको खुद ही खुद पता चला जाएगा, मतलब पता चल जाएगा क्या कौन है वो। और नूरी हमारी बिज़ी है अपने काम में, ढूंढने में कुछ। और यहाँ पे मैडम प्रिया को सफाई करनी पड़ रही है। जैक्स हो जग्गू जैक्स रहन उरे उरे वैसे कर दे, उधर नहीं जरूरत परले बन्ने, उत्थे धुप्प आ जाती है, इत्थे उरली साइड कर दे। और नूरी हमारी पता नहीं क्या ढूंढ रही है, क्या इसका गुम गया। ये देखिए हमारी शेड की सराउंडिंग दोस्तों, खूबसूरती देखिए। ओले ओ दे ध्यान से, इसकी पूंछ सबसे ख़तरनाक है। यही नहीं हमारी शांति नहीं, पशुओं की ऐसी होती है, एक बार मुंह में लग गई ना दोस्तों चपैट, ऐसे मतलब आवाज़ आएगी एकदम पटाक करके, बच के रहना पड़ता है। और स्वागत के ऊपर स्वागत हो रहा है।
कैच।
ए ए ए ए ध्यान नाल ध्यान नाल ए, और ये कैच कर लिया, और ये कैच कर लिया। देखा जाएगा कि पूरा का पूरा कैच होता है या नहीं। और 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 हुआ, ओ लास्ट में फिर भी थोड़ा सा रह गया, थोड़ा सा
नहीं।
हाँ जी, अभी हम इनको पानी पिला देंगे। वैसे सुबह का समय है, पानी पी लेते हैं फिर भी, ज़्यादा तो नहीं पीते सुबह सुबह, लेकिन दिखा देते हैं एक बार इनको पानी। चलो चलो, ठंडा मौसम है। प्रिया ने आपने देखा होगा कि स्वेटर पहना हुआ है, मौसम ठंडा हो चुका है गांव में, वैसे भी सुबह शाम ठंडा हो चुका है। और हमारे जैला उस्ताद ये बहुत शरारती है, पानी एकदम आराम से पियेंगे, धीरे धीरे आराम से, कोई टेंशन नहीं, मतलब सामने वाला बंदा खड़ा रह जाए और नज़र हटी नहीं कि बाल्टी मतलब दुर्घटना घटी, बाल्टी गिरा देते हैं, ये पानी सारा का सारा नीचे गिरा देते हैं। तो ये थोड़ा ख्याल रखना पड़ता है हमें इस बात का। ओ जैलू जैले ओए जैला हमारा एक दिन स्टड बनेगा, स्टड, इसको वैसे ही तैयार किया जाएगा। और है थोड़ा शैतानी करता है ये बीच बीच में थोड़ा, मतलब प्रिया कभी कभार आती है इधर तो उसको कई बार उसके साथ शैतानियाँ कर देता है, लेकिन बढ़िया। चलिए बस पी लिया। हाँ जी मैडम जी
आ दूंगी।
लो जी, शांति हमारी अच्छी है, ये पंगे नहीं करती। और अभी बारी है गोलू उस्ताद की, गोलू उस्ताद को भी पिला देते हैं। और देखिए गोलू की आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, लोग जो बछड़े होते हैं चार महीने नहीं रखते, भाई साहब चार साल से ज़्यादा से समय से हमारे पास हैं। और खैर इनके ऊपर प्रॉपर स्टोरी आपको बताएंगे कभी, और इसी वीडियो में बता दूंगा, मज़ा नहीं ना आएगा। तो गोलू के ऊपर भी बनाऊंगा वीडियो, बन नहीं रही, टाइम टाइम नहीं मिला था, लेकिन बना देंगे इनके ऊपर भी पूरी स्टोरी। आपको इंस्पायर करेगी काफ़ी लोगों को, और कईयों को शर्म भी महसूस आएगी शायद, ऐसा लगता है। और ये देखिए दुर्घटना घट चुकी है, पानी गिरा दिया गया है गोलू महाशय द्वारा।
ਪਿਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਪਾਣੀ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਪਿਲਾ
मैंने बताया ना, थोड़ा भी ध्यान उधर कर लो तो ऐसा कर देते हैं ये लोग।
ਸਾਰਾ ਵਿਚਾਰੇ ਨੇ ਕਿੱਦਾਂ ਬਹਿਣਾ ਇਹ ਤਾਂ।
धुप्प आ जानी।
और अभी बारी है छुटकन उस्ताद की सबसे आखिर में, क्योंकि ये इनका अलग ही है, ये बोतल से पीते हैं पानी। अभी तक भाई साहब उनके सामने बाल्टी रखी जाती है, वैसे डेली चेक किया जाता है, अभी तक पीना शुरू नहीं किया इन्होंने, तो इसी तरह से बोतल से पिलाया जाता है इनको पानी। बोतल बड़ी लानी पड़ेगी यार इसको, है ना, वड्डी ले आऊँगे। मैं क्या यार आदत ना पै जे तां नहीं इन्हूं ले आया मैं तो। और अभी हमें हरा चारा कटाई, हरे चारे की कटाई भी खुद ही करनी पड़ेगी। और दोस्तों अभी जग्गे की दवाई का समय है। दवाई के इन the sense ये है mineral mixture, calcium mineral mixture, और ये इसे देना ज़रूरी होता है ना, क्योंकि कई दिक्कतें हैं हमारे जग्गे को खाने पीने की और बहुत सारी चीज़ें। कहानी आपको अभी मैं बताऊंगा कुछ नहीं, चैनल पे जाइए देखिए कहानी जग्गे की, आपको पता चल जाएगी कहानी इसकी। ये पार्ट मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता इसको दवाई देने का, इसको भी अच्छा नहीं लगता।
तो दोस्तों सुबह का समय है और अभी तक मुँह नहीं धोया मैंने, काम था कुछ इसलिए। और सर्दियों का जो टाइम है वो भी शुरू हो चुका है और सर्दी में जो सब्जियां लगाई जाती हैं वो समय शुरू हो चुका है, या लग चुकी हैं या लगाई जा रही हैं। किसान खेतों में भारी मात्रा में लगाते हैं जो मंडियों में लेके जाते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पे छोटी सी क्यारी में आपको मैं लगा के दिखाऊंगा जो सर्दी में सैलड के काम आएगी। कभी कभार हम लोग यूज़ करते हैं मूलियाँ, तो घर में लगी हो तो अच्छी रहती है, ऑर्गेनिक होती है। तो अभी मैं क्यारी वगैरह बनाने लगा हूँ और बिजाई भी कर देंगे हम। छोटी सी जगह है, उसी में देखिए बढ़िया हो जाएगा सब कुछ, आपको आगे भी दिखाऊंगा vlog में। तो खैर पहले ये काम कर लेते हैं।
तो दोस्तों मम्मी अब हाथों से क्यारियाँ तैयार करेंगी। मिट्टी मैंने अच्छी तरह से बिखेर दी है और इस तरह से बनाई जाएंगी। इनमें फिर बीज बाद में रखा जाएगा प्रॉपर तरीके से। और ख़तरा क्या है पता है, ये रही हमारी नूरी। नूरी एक आर्टिस्ट है और इसका आर्ट है तबाही मचाना, नुकसान करना। बस इसी से हमें ख्याल रखना पड़ेगा। बाकी टाइसन और मिष्टी तो कुछ नहीं करते, ये समझदार हो चुके हैं अभी। और इस तरह से अच्छी तरह से क्यारियाँ बना लेते हैं। यहाँ छोटी सी जगह में बहुत कुछ हो जाएगा, ज़्यादा चाहिए भी नहीं। हमने कौन सा कोई बेचना है मंडी में जाके, घर के लिए चाहिए। नूरी पूरी नज़र टिकाए बैठी हुई है, मुझे ना ख़तरा लग रहा है, डर लग रहा है, ध्यान रखना पड़ेगा, ये बहुत शैतान है। और क्यारियाँ लगभग तैयार हैं। अब इनमें हम लोग बीज भर देंगे अच्छी तरह से, उसे ऊपर फिर अच्छे से कवर कर दिया जाएगा। ये लीजिए बीज, और इस तरह से बीज को अच्छी तरह से फिल कर दिया जाएगा। जगह भी देख के मतलब रखना पड़ता है ना, धूप भी आ जाए, पानी भी लगाया जाए वहाँ पे, जो जो ज़रूरी चीज़ें हैं ऐसी मतलब होनी चाहिए। और तैयार है। बाकी मेरे vlog से आप जुड़े रहेंगे, आपको आगे दिख जाएगा। बस नूरी से हमें ये सब बचा के रखना पड़ेगा, और कोई बात नहीं।
मिष्टी को मैं वॉक पे लेके आया हूँ, शाम का समय है। चल मिट्टू आगे आओ, चल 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 चलो। ये बरसाती पानी बचा हुआ है, यहाँ से जब बारिश होती है, बाढ़ वगैरह आती है, पुराने व्लॉग्स में मैंने दिखाया है, तो ये वही पानी है। मिष्टी, टाइसन, नूरी मेरी डेली रूटीन है, सुबह और शाम मैं इनको लेके आता हूँ घुमाने इसी तरह से। ये डेली रूटीन वर्क है, डेली पक्का इनको लेके आना होता है। एक तो इन्होंने फ्रेश होना होता है इसलिए, और बाहर घूमना भी ज़रूरी है। ये हम इस वक्त खड्ड, पंजाबी भाषा में कहते हैं खड्ड के बीचों बीच है, हिमाचल और पंजाब में खड्ड कहते हैं इसको। और जैसे मैं बता रहा था कि डेली वर्क है मेरा, डेली रूटीन वर्क है, ये आना ही होता है। सुबह पापा टाइसन को लेके आते हैं, क्योंकि टाइसन बहुत जल्दी उठ जाता है सुबह, अर्ली उसे मॉर्निंग मतलब पाँच साढ़े पाँच से बाहर आना होता है, तो पापा लेके आते हैं उसको। और नूरी और मिष्टी को मैं लेके आता हूँ। हमारी जब kaalo होती थी तो उसे मतलब घूमने से ज़्यादा डराने में मज़ा आता था। फॉर एग्ज़ाम्पल दूसरे जो डॉग्स होते हैं उनको, और वैसी दहशत थी उसकी इलाके में, डॉन थी वो डॉन। उसका उलट हमारी मिष्टी रानी बहुत सॉफ्ट है, डरती बहुत है ये। अब बताओ इधर आओ। ये बरसात की वजह से यहाँ पे हरा भरा हुआ पड़ा है, वरना गर्मियों में ये सिर्फ पत्थर ही दिखते हैं, यहाँ पे घास ख़त्म हो जाती है। इसीलिए गांव वगैरह वाली साइड में जो पशु वगैरह होते हैं वो बचे रहते हैं, जो आवारा पशु होते हैं, जो लोगों द्वारा दूध पीकर छोड़ दिए गए होते हैं, वो यहाँ पे अच्छा नेचर की आपको एक बात बता, आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊँ कि सर्दियों में यहाँ पे जो बछड़े बच्चे होते हैं, बछड़ियाँ होती हैं, वो छोड़ दिए जाते हैं लोगों के द्वारा, दूध पी के छोड़ दिए जाते हैं, तो वो जीवन बन, जो बाकी आवारा डॉग्स होते हैं ना, उनके लिए जीवन बनते हैं। देखिए कितनी एक you know एक अजीब चीज़ है, एक को मौत मिलती है, एक को जीवन, ठीक है। और डॉग्स शुक्रिया अदा करते हैं इंसानों का कि आपने दूध पिया और इनको छोड़ दिया और हमारे काम आए। और जो आवारा पशु होते हैं वो कोसते हैं इंसान को कि मेरा इस्तेमाल किया और छोड़ दिया। खैर यही लाइफ है, आजकल दुनिया में यही कुछ हो रहा है। तो दोस्तों खैर मिष्टी ने कर लिया अपना काम और अभी चलते हैं घर की ओर वापस। चलो तो अंधेरा हो गया, हो चला है मतलब। तो दोस्तों चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और मिलते हैं आपसे अगली बार।